हाई दोस्तों, मेरा नाम है मुबारत और आप देख रहे हैं दिलललेंटॉप.com एक बार फिर मैं लेकर आये हूँ आपके लिए हमारी मराथी सिनेमा की सीरीज की अगली कड़ी सीरीज का नाम है चलाचित्रपट बगुला जिसका मतलब है आओ फिल्में देखे सेक्स ऐसा शब्द जिससे पूरा भारत वर्ष भी दखता है जिसका जिक्र परदे में करने की सला दी जाती है जिसके उपर पब्लिक स्पेस में बात करना लगभग पाप माना जाता है सेक्स के वजूद का सीधा संब्बन संस्कृति के वजूद से जुड़ा है जिस-जिस मातरा में इस शब्द का जिक्र बढ़ता है उसी मातरा में संस्कृति के नैश्ट होने का खत्रा भी बढ़ता है जब बड़ों में ही सेक्स को लेकर आपस में बात करने में इतनी हिचकिचावट है तो बच्चों के साथ क्या ही बात करेंगे ऐसे भारत में बच्चों की सेक्स जिग्यासाओं को लेकर एक फिल्म बनती है और एक भी फ्रेम में बिना अश्लिल हुए अपनी बात कहने का कारनामा कर दिखाती है यकीन मानिये ये बहुत बड़ा करिश्मा है डारेक्टर रवी जादव की फिल्म बालक पालक एक बे इंतहा सहज लेकिन सशक्त फिल्म है कहानी बताते हैं अस्सी का दशक है इंटरनेट अभी दुनिया में नमुदार नहीं हुआ है चार पक्के दोस्त हैं एक ही चाल में रहते हैं टीनेज की दहलीज पर मंडरा रहे हैं ये चार लोग हैं डॉली गावसकर जिसे गुडियों में कभी दिल्चस्पी रही ही नहीं भागेश रेगे उर्फ भागया रंग कर्मी पिता की नोटन की उलाद बाद बाद पर अपने पिता के डायलोग मारता है तीसरी है आरती पुरानिक उर्फ चीव किसी बाबा में अगाज स्रद्दा रखते परिवार का प्रोड़क्ट है ये लड़की बाबा का फोटो जोमेटरी बॉक्स में लेकर चलती है चोता है अविनाश गंधे उर्फ अव्या अपने सारे सवालों के जवाब किताबों में ढूनने का आदी है क्योंकि माबाप तो कभी गर होते ही नहीं ये चारो दोस्त फर्स सेमिस्टर का एक्जाम देकर घर लोटे हैं दिवाली की छुट्टियों में धमाल करने वाले हैं चौल में घुसते ही सामने मातमी नजा रहा है उनकी प्यारी जोतिताई चौल छोड़ कर जा रही है रीजन कोई नहीं बता रहा इधर उधर गुसकर जो कुछ थोड़ा बहुत सुन लिया है उससे मालूम चला कि जोतिताई ने गोबर खा लिया है अब चारोचित कमबक्त ये गोबर खाना क्या होता है बच्पन में मिट्टी चौक तो सब ने खाया है लेकिन इसी वज़े से किसी को घर छोड़ते तो कभी नहीं देखा इस गोबर खाने वाले कोड को क्रैक करने के लिए ये चौकडी दरदर बटकती है तबेले में घुश कर पूश तास करने से लेकर बड़ों से सवाल करके थपड़ खाने तक सब हो जाता है लेकिन जवाब नहीं मिलता ऐसे में आखरी सहारा बस विशु ही बचता है विशु उनसे दो-चार साल बड़ा टपोरी सा लड़का हुंबई में लावारी सवस्ता में पले बड़े विशु को तमाम उल्टी सीधी चीजों की जानकारी है वही समझा सकता है कि ये गोबर खाना एक्चुली होता क्या है विशु उन्हें निराश नहीं करता उसके जरिये जो काम की जानकारी इन चारों के हाथ लगती है वो ये कि औरत और मत के बीच एक गेम होता है धिंचेक-दिचेक गेम उस गेम की तमाम जानकारी जुटाने के प्रयासी बालक-बालक फिल्म है जिग्या साओं को शान्त करने का सिलसिला वो वाली किताबे पढ़कर शुरू होता है अगला स्टेप उन किताबों को सचित्र में तब्दील करने का है इन किताबों से हासिल करने लाएक सारी जानकारी हाथ लगने के बाद आगे क्या ठियोरी हो गई अब प्रैक्टिकल देखना है तो दूसरों के बेडरूम में जाकने की जुगत बिढ़ाई जाने लगती है खिडकियों के बाहर खड़े होकर आवादे सुनने के प्रयास होते हैं और जब सारी उठापटक के बाद भी कुछ दिख नहीं पाता तो विशु की एक्सपर्ट सला पर अंतिमस्तर निकालने का फैसला होता है ब्लू फिल्म देखने का फैसला इस काम के लिए कितने ही विकट कारियों को अन्जाम देना है जैसे छुपते छुपाते VCR अरेंज करना ब्लू फिल्मों की कैसेट मुहिया कराना और किसी सेफ जगह का इंतिजाम करना ये चौकडी और इनका चरवाह विशु कैसे इन सबसे निपटते हैं इसी की खूब सूरत कहानी है बालक बालक फिल्म का सबसे सशक पक्ष बिलाशक इन बच्चों का अभिने है कौतुहुल, संब्रम और आश्यरे के तमाम भाव बच्चों ने शांदार ढंग से अभिवत किये हैं विशु के किरदार में प्रतमेश परब अध्भुत हैं चारों बच्चे, मदन देवधर, शाश्वती पिंपलकर, रोहित फालके और भाग्यश्री संकपाल भेतरीन कास्टिंग का नमुना है नई जानकारी से हैरान परेशानिये की शोर उन बदलाओं को बड़े ही इमांदाराना ढंक से परदे पर उतारने में कामियाब हैं जो असल में इस उम्र में आते हैं जैसे भाग्या का अपनी चाल की नेहताई पर आसकती का भाव जो उससे उम्र में काफी बड़ी है या अवया का ये डिस्कवर करना कि चिव भी तो लड़की ही है फिल्म का सबसे शांदार सीन वो है जब दुनिया जहान की जद्धो जहत के बाद ये सेना VCR पर फिल्म देखने में कामियाब हो जाती है फिल्म शुरू हो गई है कैमरा टीवी के पीछे से बच्चों के चेहरे पर फोकस्ट है स्क्रीन पर आ रहे हैं द्रिश्यों को देखते हुए उनके चेहरे पर जो भाव आते जाते रहते हैं वो इस फिल्म का हाई पॉइंट है रितेश देश्मुक ने इस फिल्म के साथ ही मराथी सिनेमा निर्मिती में कदम रखा था उनको साधुवाद डारेक्टर रवी जाधु को स्पेशल मार्क देने होंगे जिस समयदन शीलता से उन्होंने सब्जेक्ट हैंडल किया है उसकी भारत में तो कोई दूसरी मिसाल मैंने नहीं देखी है ये फिल्म बेहद आसानी से वलगर हो सकती थी अशलील हो सकती थी लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी कहा इसका एक भी फ्रेम अशलील नहीं है तमाम पेरेंट्स को ये फिल्म जरूर जरूर देखनी चाहिए उम्र के नाजुक मोड पर खड़े बच्चों को सही गाइड करने में सहायक साबित होगी तो ये थी हमारी इस हबते की फिल्म इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी मराटी फिल्मों के बारे में जानने के लिए आप देखते पढ़ते रहिए दिलललंटॉप.com अगर आप फेस्बुक पर है तो हमारा पेज लाइक कीजिए अगर आप यूटुब पर है तो सब्सक्राइब कीजिए